Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों आज है 28 सितंबर और 28 सितंबर से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आप लोगों को नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में आईएमडी विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धा रैंकिंग 2019 में किस देश ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया, यानी कि इस रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन था? तो विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धा रैंकिंग में पहले स्थान पर था संयुक्त राज्य अमेरिका, दूसरे स्थान पर था सिंगापुर और तीसरे स्थान पर था स्वीडन। मैं आप लोगों को हमेशा कहती हूँ, जहां कहीं भी रैंकिंग वाला क्वेश्चन आता है तो आप लोगों को पहली रैंकिंग याद होनी चाहिए और इंडिया की रैंकिंग याद होनी चाहिए। तो पहले रैंक पर है संयुक्त राज्य अमेरिका और इंडिया की रैंकिंग क्या है 44। और पिछले साल यानी कि 2018 में इंडिया की रैंकिंग थी 48, लेकिन इंडिया ने 4 स्थान का सुधार किया है और 2019 में इंडिया की रैंकिंग है 44। और यह रैंकिंग जारी किसने की? आईएमडी ने। तो आईएमडी के बारे में जान लेते हैं। आईएमडी की फुल फॉर्म होती है international institute for management development. इसकी स्थापना हुई थी 1990 में और इसका मुख्यालय स्थित है लॉजेन स्विट्जरलैंड में। और लॉजेन स्विट्जरलैंड से आप लोगों को क्या याद आता है? लॉजेन स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है आईओसी का, यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, इसका भी हेडक्वार्टर स्थित है लॉजेन स्विट्जरलैंड में। तो ये आप याद रखिएगा। और इसके प्रेसिडेंट कौन है? तो आईएमडी के प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट है डोमनी टर्पिन, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने वायु प्रदूषण को कम करने के लिए विश्व का पहला ट्रेंडिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? यह विश्व का पहला ट्रेंडिंग प्लेटफॉर्म है, इसलिए यह क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यह लॉन्च किया गया है गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा। गुजरात ने लॉन्च किया है तो गुजरात के बारे में जान लेते हैं। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। और गांधीनगर किसका निर्वाचन क्षेत्र है? यह निर्वाचन क्षेत्र है हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी का। और गुजरात से रिलेटेड मैं आप लोगों को 3 करंट अफेयर के क्वेश्चन बताती हूँ जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी कुछ समय पहले ही गुजरात के गांधीनगर में ही विश्व की पहली बैटरी चालित सिटी बस सेवा का शुभारंभ किया गया था।
दूसरा आप लोगों को ये याद रखना है कि गुजरात के ही अहमदाबाद में विश्व के सबसे बड़े स्टेडियम का भी निर्माण किया गया है। तीसरा आप लोगों को ये याद रखना है कि गुजरात के ही महिसागर जिले में भारत के पहले डायनासोर पार्क का उद्घाटन किया गया था और उद्घाटन किसने किया था? विजय रूपाणी जी ने, जो कि यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और आप लोगों को ये भी याद होना चाहिए कि विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति स्टेच्यू ऑफ यूनिटी यह भी गुजरात में ही स्थित है, तो ये भी आप याद रखिएगा। और विश्व का पहला ट्रेंडिंग प्लेटफॉर्म गुजरात ने ही लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश पहली बार ऑनलाइन पर्यटक वीज़ा देने जा रहा है? तो पहली बार ऑनलाइन पर्यटक वीज़ा देने जा रहा है सऊदी अरब। तो सऊदी अरब के बारे में जान लेते हैं। सऊदी अरब की कैपिटल है रियाद, करेंसी क्या है? सऊदी रियाल। यहाँ के क्राउन प्रिंस कौन है? तो सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस है मोहम्मद बिन सलमान अल सऊद, यहाँ के क्राउन प्रिंस है। और सऊदी अरब से आप लोगों को क्या याद आता है? कुछ समय पहले ही सऊदी अरब ने अपने हाईएस्ट सिविलियन ऑनर से भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को सम्मानित किया था। तो यहाँ के हाईएस्ट सिविलियन ऑनर का नाम क्या है? Order of King Abdulaziz. Order of King Abdulaziz से सम्मानित किए गए थे नरेंद्र मोदी जी, जो कि सऊदी अरब का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा लिखित पुस्तक reset regaining India's economy legacy इसका विमोचन किया गया? तो यह बुक लिखी गई है सुब्रमण्यम स्वामी के द्वारा और इसका विमोचन यानी कि लॉन्चिंग, तो इस बुक की लॉन्चिंग की गई प्रणब मुखर्जी के द्वारा। प्रणब मुखर्जी जो कि भारत के तेरहवें क्रम के राष्ट्रपति थे, इन्हीं के द्वारा इसकी लॉन्चिंग की गई। और इस बुक के बारे में मैं आप लोगों को बता दूं, इस बुक में पिछले कुछ सालों में हुए भारत के आर्थिक विकास के बारे में बताया गया है, यानी कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बारे में बताया गया है। यह बुक लिखी गई है सुब्रमण्यम स्वामी के द्वारा। और आप लोगों को ऑप्शन में जो नाम दिख रहे हैं वह करंट से ही रिलेटेड है और बुक से ही रिलेटेड है। तो वन बाय वन जान लेते हैं। मनमोहन सिंह जी, तो दिसंबर 2018 में इनकी एक बुक आई थी चेंजिंग इंडिया, जो कि इन्हीं के द्वारा लिखी गई थी। और इसी वर्ष एक बुक लॉन्च हुई थी द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, यह इन्हीं के जीवन पर आधारित है, जो कि लिखी गई है संजय बारू के द्वारा। और इसी बुक पर बेस्ड मूवी भी आई थी जिसमें अनुपम खेर ने मनमोहन सिंह जी का किरदार निभाया था, आप लोगों ने देखा भी होगा। और मलाला यूसुफजई, इनकी एक बुक है वी आर डिस्प्लेस्ड। और मलाला यूसुफजई सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाली महिला हैं, याद रखिएगा। और अनुपम खेर ने भी अभी अपनी एक बुक लॉन्च की है, इनकी बुक का नाम है lessons life taught me unknowingly. क्या है? Lessons life taught me unknowingly, Anupam Kher की बुक का नाम है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा परिवहन अंतरिक्ष जहाज यह किस देश ने लॉन्च किया है? यह दुनिया का सबसे बड़ा परिवहन अंतरिक्ष जहाज है, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और यह लॉन्च किया है जापान ने। तो जापान के बारे में जान लेते हैं। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो। और टोक्यो से आप लोगों को क्या याद आता है? जो नेक्स्ट ओलंपिक है 2020 का, यह टोक्यो में ही आयोजित किया जाएगा। यहाँ की करेंसी क्या है? जापानी येन। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? शिंजो अबे। और अभी हाल ही में विश्व की सबसे तेज गति से चलने वाली ट्रेन, जिसका नाम क्या है? अल्फा एक्स। अल्फा एक्स का भी ट्रायल जापान में ही किया गया था और अल्फा एक्स की स्पीड कितनी है? 400 किलोमीटर पर आवर। और यह विश्व की सबसे तेज गति से चलने वाली ट्रेन है। और बात यहाँ पर अंतरिक्ष जहाज की की जा रही है, यानी कि स्पेस की की जा रही है, तो जापान की स्पेस एजेंसी के बारे में जान लेते हैं। जापान की स्पेस एजेंसी का नाम है जैक्सा। यहाँ पर जैक्सा की फुल फॉर्म बनती है Japan aerospace exploration agency. JAXA की फुल फॉर्म है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यटन दिवस 2019 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो क्वेश्चन आपसे किसी भी तरह से पूछा जा सकता है। विश्व पर्यटन दिवस आप सभी जानते हैं 27 सितंबर को मनाया जाता है और क्वेश्चन आपसे यदि डिफिकल्ट फॉर्म में पूछा जाए तो यह पूछ सकता है कि इसकी मेजबानी किसने की। तो इस बार के विश्व पर्यटन दिवस की मेजबानी की अपने देश भारत ने। और विश्व पर्यटन दिवस जो कि 27 सितंबर को मनाया गया, इसकी थीम इंपॉर्टेंट है। तो इस बार की थीम थी tourism and job a better future for all. मैं फिर से बोल देती हूँ, tourism and job a better future for all इस बार के विश्व पर्यटन दिवस की थीम थी। मेजबानी किसने की? भारत ने। और आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि हमारे पर्यटन मंत्री कौन है, यानी कि मिनिस्टर ऑफ टूरिज्म कौन है? यह है प्रहलाद सिंह पटेल। इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है? दमोह, मध्य प्रदेश। यह पर्यटन राज्य मंत्री हैं, यानी कि इंडिपेंडेंट चार्ज है इनके पास। और बात यहाँ पर की जा रही है पर्यटन की, तो पर्यटन मंत्रालय के बारे में हम जान लेते हैं, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म। इसकी स्थापना की गई थी 1967 में और इसका हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। और मिनिस्टर कौन है अभी मैंने बताया, प्रहलाद सिंह पटेल। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मोदी जी ने संयुक्त राष्ट्र महासभा के चौहत्तरवें सत्र को कहाँ संबोधित किया? तो इसके सेवेंटी फोर्थ सत्र को संबोधित किया है नरेंद्र मोदी जी ने न्यूयॉर्क में। और संयुक्त राष्ट्र महासभा, या इसे हम इंग्लिश में कहें यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, इसकी स्थापना की गई थी 1945 में।
और यह यूनाइटेड नेशन का ही एक अंग है, एक पार्ट है। और इसके प्रेसिडेंट इसके प्रेसिडेंट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी वर्ष नियुक्त हुए हैं। तो संयुक्त राष्ट्र महासभा के प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट है मोहम्मद बंदे। तो इनका नाम भी आप ज़रूर याद रखिएगा। और संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई थी, यानी कि यूनाइटेड नेशन की? 24 अक्टूबर 1945 को, और इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क में। इसके अध्यक्ष कौन है? एंटोनियो गुटेरस। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के नए अध्यक्ष बन गए हैं थल सेना विपिन रावत। और यह किसका स्थान लेंगे? यह स्थान लेंगे बी एस धनोआ का। और बात यहाँ पर चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की की जा रही है, यानी कि सी ओ एस ई की। तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं, जो सी ओ एस ई है यह नौसेना, वायुसेना और थल सेना, यानी कि तीनों सेनाओं के प्रमुख इसमें शामिल होते हैं सी ओ एस ई में। और तीनों सेनाओं के प्रमुख में जो वरिष्ठ होता है वही इसका अध्यक्ष चुना जाता है। और अध्यक्ष कौन चुन लिए गए हैं? विपिन रावत। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफगानिस्तान ने हाल ही में किस देश को 224 रनों से हराकर विदेश में अपनी पहली टेस्ट जीत दर्ज की है? यह विदेश में पहली टेस्ट जीत है अफगानिस्तान की। और किस देश को हराया है? तो अफगानिस्तान ने हराया है बांग्लादेश को। तो यहाँ पे दो कंट्रीज के नाम इंपॉर्टेंट है, एक अफगानिस्तान और दूसरा बांग्लादेश। तो वन बाय वन हम दोनों के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले अफगानिस्तान के बारे में। अफगानिस्तान की कैपिटल क्या है? काबुल। करेंसी क्या है? अफगान अफगानी। प्रेसिडेंट कौन है? अशरफ गनी। और अभी अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने राशिद खान को क्रिकेट के तीनों प्रारूपों का कप्तान बनाया है और यह सबसे कम उम्र के टेस्ट कप्तान बन गए हैं। नाम क्या है? राशिद खान। और अब हम बांग्लादेश के बारे में जान लेते हैं। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। और ढाका से आप लोगों को क्या याद आता है? ढाका में हेडक्वार्टर है बिम्स्टेक का। और बांग्लादेश की जो प्राइम मिनिस्टर है वह भी चर्चे में रही है। बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। और इन्हें रिसेंटली एक अवार्ड दिया गया है। इन्हें कौन सा अवार्ड दिया गया है? Doctor Kalam international excellence award. यह दिया गया है बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना को। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह क्वेश्चन मैंने आप लोगों के रिवीजन के लिए रखा है। किसे हाल ही में लेसोथो में नया भारतीय उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? तो लेसोथो में नए भारतीय उच्चायुक्त नियुक्त कर दिए गए हैं जयदीप सरकार।
अब आप लोग कहेंगे कि जयदीप सरकार तो दक्षिण अफ्रीका के उच्चायुक्त है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि दक्षिण अफ्रीका के साथ साथ इन्हें लेसोथो का भी अतिरिक्त कार्यभार सौंपा गया है, यानी कि एडिशनल कार्य। नाम क्या है? जयदीप सरकार। और जयदीप सरकार 1987 बैच के आईएफएस ऑफिसर हैं, तो ये भी आप याद रखिएगा। और एक नाम इंपॉर्टेंट है पवन कपूर, क्योंकि पवन कपूर की भी नियुक्ति हुई है। पवन कपूर को यूएई में इंडिया का नेक्स्ट एम्बेसडर नियुक्त किया गया है, इसलिए इनका नाम भी आप याद रखिएगा। कल मैंने आप लोगों से पूछा था हाल ही में किसे न्यूयॉर्क में चेंज मेकर अवार्ड से सम्मानित किया गया है, तो यह सम्मानित की गई थी पायल जांगिड़। आप सभी ने इसका राइट आंसर दिया था। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में दुनिया का पहला ऊंट अस्पताल यानी कि कैमल हॉस्पिटल यह कहाँ खोला गया है? इसका जो भी आंसर कमेंट बॉक्स में डिटेलिंग के साथ लिखिएगा। और आप लोगों के लिए 1200 प्लस करंट अफेयर की मास्टर PDF की लिंक ओपन है। आप लोगों के पास अब मात्र तीन दिन का समय है। तीन दिनों के अंदर आप वह मास्टर PDF को Download कर सकते हैं, क्योंकि उस PDF में क्वेश्चन को सेम उसी फॉर्मेट में आप लोगों के सामने तैयार किया गया है जिस फॉर्मेट में आप लोगों को करंट अफेयर की क्लास में पढ़ाया जाता है, यानी कि डिटेलिंग के साथ पिछले एक साल का करंट अफेयर। तो मास्टर PDF Download करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड रूप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।